हलो एंड वेलकम फ्रेंड्स स्वागत है आपका नेक्स्ट नाइट न्यूज में और मैं हूँ आपके साथ आपका होस्ट रितिक बॉलिवुड स्टार आयूश्मान खुराना आजकल बॉलिवुड इंडस्ट्री के हिट मशीन बन गए हैं अपनी दमदार एक्टिंग के अलावा अपनी दिल्चस्प फिल्मों और उनके ट्रीट्मेंट को लेकर सिनेमा के चाहने वालों के दिलों पर आयूश्मान अब राज करते हैं आयूश्मान ने बहुत कम समय में इंडस्ट्री पर अपनी धाग जमाली है तो ही आज के हमारे इस प्रोग्राम में हम आपको बताने जा रहे हैं उन साथ चीजों के बारे में जो आपको आयूश्मान खुराना के फिल्मों में जरूर देखने को मिलेंगी जो उन्हें और उनके फिल्मों की 24 को खास बनाती है देखे हमारा आयुश्मान स्पेशल ये प्रोग्राम पहला दिल्चस्प कहानी बॉलिवड स्टार आयुश्मान खुराना के लगबख सभी फिल्मों में मान भी पोट होता है इसके अलावा उनकी फिल्मों में हमेशा कोई दिल्चस्प कहानी आपको परदे पर जरूर दिखाई देगी दूसरा सहक अलाकारों का भरपूर इस्तमाल अपने फिल्म में अपने सहक अलाकारों का कितना उपयोग यानि कितना यूज करना है ये एक्टर आयुश्मान खुराना से बहतर बॉलविड इंडस्ट्री में शायद ही कोई जानता है लेकिन सिर्फ फिल्म के अच्छी कहानी भरी काफी नहीं होती आयुश्मान खुराना की फिल्मों में उनके अलावा पूरी स्टार कास्ट का योगदान काफी एहम होता है तबी तो फिल्म बधाई हो में आयुश्मान के लीड स्टार होने के बावजूद सभी सहक अलाकार पूरी तरह से लाइम लाइट में थे तीसरा मिड साइज बजट फिल्में आयुश्मान की जितनी भी फिल्में आती हैं आपने कभी नहीं देखा होगा कि वो या तो आउट आफ इंडिया शूट हो रही हो या कोई बड़ा हो उसमें ग्लैमरस कुछ इस अंदाज में उस फिल्म को शूट किया गया हो आयुश्मान की जितने भी फिल्में आती ही वो मिड साइज बजट की फिल्में होती हैं आयुश्मान खुराना की अभी तक रिलीज हुई सभी फिल्में मिड साइज बजट फिल्में हैं वो भारी भरकम बजट और शान और शोहकत से बचते हऊए मिट बजट की फिल्म में दल्चस्पी चुनते हैं और बेहत दल्चस्प फिल्म भी चुनते हैं 4. शानदार निर्देशकों का साथ एक और खास बात आपको आयुशमान खुराना की फिल्मों में देखने को जरूर मिलेगी बॉलिविड स्टार एक निर्देशक पर पूरी तरह वरुसा करते हैं और बहतरीन डारेक्टर्स के साथ काम करना पसंद करते हैं पांचवा, मिडल क्लास लड़के की कहानी आयुशमान खुराना की फिल्म में आपको सपनों की दुनिया में नहीं ले जाती वो आपको हकीकत के धरातल पर रखते हुए मिडल क्लास और नॉर्मल इंसान की कहानी जैसे आप और हम जैसे लोगों की कहानी और उसकी परिशानिया दिखाती है चठा कॉमेडी का सही इस्तमाल या आयुशमान खुराना की फिल्मों की खासियत है इसी की चलते आर्टिकल 15 जैसी संजीदा फिल्म में भी आपको कॉमेडी का पुट देखने को मिला था जो कटाक्ष के साथ साथ आपको हसाने में काम्याब रहा था आयुशमान खुराना की हर फिल्म की कहानी आम जिन्दगी और आम लोगों के करीब होती है इसलिए उनके फिल्मों में अलग-अलग मुद्दे भी आपको दिखाई देते हैं से दर्शक खुद को एक्टर की फिल्मों के साथ जुड़ा हुआ जरूर महसूस करते हैं तो ये हैं वो साथ चीजें जिसके वजह से जिसके दम खंपर आयुशमान खुराना बॉलिवुट को आयुशमान भवा कह रहे हैं वैसे अगर मैं आपको बता दूँ कि आयुशमान खुराना किसी फिल्मी बैग्राउंड से तालुक नहीं रखते आयुशमान खुराना फिल्म लाइन में एक आउटसाइडर है लेकिन जो सफर आयुशमान ने तै किया है वो वाकई में किसी इंस्पिरेशन से कम नहीं है आयुशमान खुराना की फिल्म की चुईस किसी भी एक्टर में शायदी कम देखने को मिलती है इसलिए कम बजट की फिल्में भी आयुशमान को दर्शकों के दिल पर ऐसा कबजा जमाने के लिए धाग जमवाती है जो शायदी बॉल्यूड में आज किल कोई एक्टर्स कर पा रहे हैं आयुशमान अपनी एक्टिंग से वाकई ओडियंस का दिल बहलाते हैं उनका मनुरंजन करते हैं और एक मिडल क्लास बॉय की जो इमेज आयुशमान लेके फिल्म के जरिये बड़े परदे पर आते हैं उसे दर्शक देखना चाहते हैं उनको देखना पसंद करते हैं तो यही वो साथ चीजे हैं जिनकी वजह से आयुशमान हिट रहते हैं और आयुशमान कि ये साथ चीजों को अगर कोई जाने, कोई पहचाने और कोई फॉलो करे तो वो बॉलिवुड में वाकई सक्सेस बाएगा थैंक यू एंट टेक केर